दोस्तों, अगर बीमारी से बचना है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। तो चलिए इस कमाल के वीडियो को अभी और इसी वक्त शुरू करते हैं कि सभी बीमारी के बारे में उचित जानकारी जो है आप लोगों के पास तक डायरेक्ट मिलती रहे। सवाल नंबर एक, खराब पेड़ पौधा के प्रदूषण से कौन बीमारी होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि जानकारी आप तक डायरेक्ट मिले। दोस्तों इसका सही आंसर है खराब पेड़ पौधा के प्रदूषण से लकवा फालिस की बीमारी होती है। इसीलिए दोस्तों कभी भी अपने इंजीनियर से जांच करवा करके या अपने से जांच करके पेड़ पौधा कोई भी अपने घर के आसपास लगाएं। दोस्तों सवाल नंबर दो, किस गाय का दूध कभी जीवन में नहीं पीना चाहिए किसी भी व्यक्ति को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है जर्सी गाय के दूध पीने से डांड में दर्द, फलेरिया की बीमारी बायां पैर में हो जाता है। इसीलिए आप लोगों से दोनों हाथ जोड़ करके मैं यही कहना चाहूँगा कि आप लोग कभी भी गाय का दूध पिएं तो देसी गाय का दूध जो है वो पिएं, क्योंकि वो थोड़ा कम देती है लेकिन अच्छा देती है। सवाल नंबर तीन, काम नहीं करने वाले को कौन कौन सा बीमारी शरीर में उत्पन्न हो जाती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है सबसे पहले काम नहीं करने वाले को लकवा फालिस की बीमारी होती है और पेट ज़्यादा निकल जाता है और हाथ पांव में जलन और बहुत सभी बीमारी और प्रॉब्लम हो जाती है और पेट में भी गैस बनने की संभावना बना रहता है। सवाल नंबर चार, अंगूर खाने से क्या फायदा शरीर में मिलता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि ऐसी जानकारी डायरेक्ट आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है अंगूर खाने से अंतड़ी में कैंसर जीवन में नहीं होता है। इसीलिए अगर अंतड़ी में कैंसर से बचना है, अंतड़ी के कैंसर से, तो आप लोग जब भी अंगूर का सीजन आए तो ज़रूर 100 ग्राम 50 ग्राम खाते रहिएगा, क्योंकि ऐसे खाने से 10 दिन 12 दिन खा लीजिएगा सीजन में तो आप लोगों को आने वाला समय में लीवर में या अंतड़ी में कैंसर जीवन में भूल करके भी नहीं होगा। सवाल नंबर पाँच, पूजा पाठ करने से क्या फायदा मिलता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है घर में दुख बीमार कभी नहीं होती है, इसीलिए जहां भी रहें वहां पूजा पाठ जरूर करते रहना चाहिए। अगर आप लोगों को सहन शक्ति नहीं है तो पंडित जी लोगों से जरूर पूजा पाठ करवा देना चाहिए, 100, 50, 200, 400 दे करके। इसीलिए लोग बहुत सभी लोग हैं अष्टजाम या पूजा पाठ या जगराता कराते हैं। Thank you दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने दोस्तों के पास जरूर कीजिएगा।